हेलो गाईज दिस इस गरीमा गिल कैसे हैं आप सब लोग तो आज हमें पढ़ना है प्राइम एरेडियन के बारे में कि वो क्या है और किन के इंदेशों से होकर गुजरती है तो प्राइम एरेडियन क्या है प्राइम एरेडियन एक लोंगिट्यूड है अट जीरो डिग्री अचा प्रित्वी पर जीरो डिग्री दिशांतर दिशांतर होता है लोंगिट्यूड और अक्षांश होता है लैटिट्यूड तो प्रित्वी पर जीरो डिग्री दिशांतर प Regional K тоきた जरुदि आए जरुदिगरी लॉंगिट्याल जरुदिगरी दिशांटर पर खीची जाती है वह मद्याहं रेखा कहई करती हैえて अधन्या में उत्ट्र रेखा भी कह सकते हैं Green Witch रेखा भी गहथाती है है, अझा है दुनिया का मानक समय मानक समय बीडर टाइम मरब जो पूरी वर्ड का टाइम डिसाइड करता है, तो दुनिया का standard time इसी रेखा से निर्धारित किया जाता है अच्छा अब green witch रेखा क्यों कहते है इसको तो लंदन का एक शहर है green witch वो इस रेखा पर लाई करता है मतलब उसे काड़ती हुई मतलब वहाँ से पास होती है ये रेखा और उसे शहर से लंदन के green witch शहर से ही हम standard time निरधारित करते हैं तो that's all about Prime Meridian तो अब हम पढ़ते हैं कि Prime Meridian किन के इंदेशों से होकर गुजरती है तो यह देखिए एक globe है और यह जो black line है यह Prime Meridian 0 degree longitude तो हम zoom करके देखते हैं कि यह मतलब map के थूँ बहुत अच्छे से इसे समझते हैं किन किन देशों से होकर गुजरती है तो यह थ्री कॉंटिनेंट से पास होती है, the first one is Europe the second one is Africa and the third one is Antarctica, तो यूरोप की थ्री कंट्री से पास होती है यह देखिए Prime Meridian है 0 degree at 0 degree तो जो यूरोप की फर्स्ट कंट्री है वो है UK United Kingdom, then France and then Spain तो यह थ्री कंट्री है यूरोप की जहां से Prime Meridian पास होती है, अच्छा उसके बाद एफरीका की 5 कंट्री से पास होती है the first one is Algeria, then Mali, then Burkina Faso then Togo and then Ghana, तो यह 5 कंट्री है एफरीका की Algeria, Mali, Burkina Faso Togo and Ghana जिनसे की Prime Meridian पास होती है अच्छा उसके बाद Antarctica जो continent है, उसका एक छोटा सा region है Queen Maudland in Antarctica, तो यह छोटा सा region है Antarctica का जहां से Prime Meridian पास होती है तो यह टोटल 9 कंट्री से जहां से Prime Meridian पास होई the first one is United Kingdom then France, then Spain then Algeria फिर Mali Mali से पास होती ही Burkina Faso, then Togo Ghana and Queen Maudland in Antarctica तो यह टोटल 9 कंट्री से 3 कंटिनेंट्स की जहां से Prime Meridian पास होती है तो अब हम देखते हैं कि यह जो Prime Meridian की right side वाली कंट्री से वो कहलाती है Eastern countries और जो Prime Meridian की left side वाली कंट्री से वो कहलाती है Western countries तो जो Prime Meridian की right side आती है वो होती है सारे 180 degree 180 longitudes होता है एक longitude एक degree पे होता है तो वो total 180 degree पे होता है तो जो right side होता है वो 180 degree तक के पूर्वी देशांतर कहलाता है यानि 180 degree तक के Eastern longitudes उसे तरह जो left side होता है वो 180 degree तक के पस्चे में यानि की Western longitude पश्ची भी देशांत्र कहलाते हैं तो उसके बाद हम इसको ट्रिक्स के साथ जीन जिन कंट्री से प्राइम मेरीडेन पास होते हैं अच्छे से समझते हैं तो ये total nine countries हैं हमने उनकी लिस्ट बनाई है तो countries on the प्राइम मेरीडेन, United Kingdom अच्छा तो यह ट्रिक है देखो तो इसमें हमने प्राइम मेरिडिन को भी इंट्लिट किया है इस ट्रिक में ताकि आपको इसली लर्न रहा है कि प्राइम मेरिडिन की कंट्रीज है तो प्राइमरी UKG के फेर से डर कर और एलजीरिया का माली बर्फ तोडने घर गया राणी के तो प्राइमरी के प्राइम से प्राइम मेरिडिन अब इसकी कंट्रीज है यूके जी से UK से रेनाइटτι किंडम के फेर से फेर से milliards और से से के से सिपैंन कर इस को इग्नोर करो एलजिरिया, एलजिरिया से एलजिरिया, का, माली से माली, बरफ, B.U.R से बर्कीना और F.साइट, तो बर्कीना फासो, बरफ, तोड़ने, T.O. से टोगो, घर, G.S. से घाना गया, रानी, रानी, क्वीन, क्वीन, मोर्द लैंड इन्टाक्टिका, रिजन अफ एन्टाक्टिक तो प्राइमरी UKG के फिर से डर कर Algeria का वाली बरफ तोड़ने घर गया रानी के United Kingdom, France, Spain, Algeria Mali, Burkina, Faso, Togo Ghana, Moreland in Antarctica Region of Antarctica तो यह था प्राइमरी देन के बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे महा सागर और महा जवीपों के बारे में हमारी साथ बनेरे ये Thank you so much